नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का हमारे YouTube चैनल पे हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी के साथ एक बार फिर से हाजिर हुए हैं। सेवन पे कमीशन के तहत अठारह महीने के बकाया डीआर और एरियर पर एक लेटेस्ट अपडेट निकलकर सामने आई है। दिसंबर में हो सकते हैं मीटिंग और मिल सकता है बहुत बड़ा तोहफा। यानी केंद्रीय कर्मचारियों का डीए बढ़कर इकतीस फ़ीसदी पर पहुँच चुका है और अब अठारह महीने की डीए एरियर का कर्मचारियों को बेसब्री से इंतज़ार है और इस पर सरकार की सहमति अभी तक नहीं बनी हुई। तो आज अपनी वीडियो के माध्यम से आपको डिटेल से समझाते हैं। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर फ़र्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि हर गवर्नमेंट से रिलेटेड कर्मचारी से संबंधित और पेंशनरों से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुँचे। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। महँगाई भत्ता इकतीस परसेंट तो पहुँच चुका है, एक जुलाई से इसे लागू भी कर दिया गया है। मतलब चार परसेंट चार महीने का जो एरियर का पैसा है सरकार अपने कर्मचारी को देगी। कुछ महकमों में इकतीस फ़ीसदी का भुगतान अक्टूबर सैलरी में हो चुका है, वहीं कुछ का तीस नवंबर तक हो जाएगा, लेकिन पिछला अठारह महीने के रुके हुए डीए का एरियर तक का अब तक कोई फैसला नहीं आया। उम्मीद जताई जा रही है कि अगले महीने यानी दिसंबर में क्रिसमस या न्यू ईयर से पहले केंद्रीय कर्मचारी का डीए एरियर का भी फैसला हो सकता है। और कैबिनेट बैठक की, की इसके साथ मीटिंग भी हुई है कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ। तो केंद्र सरकार ने सेवन पे कमीशन के तहत डीए केंद्र सरकार ने सेवन पे कमीशन के तहत डीए का 31 परसेंट करने के अलावा केंद्रीय कर्मचारी को कई बड़े फायदे भी दिखाई, लेकिन जो 18 महीने के एरियर के ऊपर जो फैसला हुआ है उसके ऊपर सरकार ने अपनी सहमति जताई है। शिवगोपाल मिश्रा का कहना है कि काउंसिलिंग के सरकार ने डिमांड रखी है कि डीए बहाली होने के बाद 18 महीने के एरियर का वंस टाइम सेटलमेंट किया जाए। उम्मीद जताई जा रही है कि दिसंबर महीने में कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ इसके ऊपर मुद्दा जो है, जो मुद्दे के ऊपर चर्चा भी होगी। मिश्रा ने के मुताबिक कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग और वित्त मंत्रालय व्यय विभाग के अधिकारियों के साथ जेसीएम की जो ज्वाइंट मीटिंग होनी है और इसके एरियर के एक मुक्त भुगतान पर चर्चा हो सकती है। कुछ वक्त पहले पेंशनर को इसके मामले में पीएम मोदी से हस्तक्षेप करने को कहा था, उसके बाद सरकार ने इस पर विचार करने का आश्वासन भी किया है। यदि सरकार सहमति होती है तो केंद्र कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों को पेंशन भोगियों को 18 महीने का डीए और एरियर का बकाया है। संसद में मानसून स्तर पर सरकार ने साफ किया है कि महँगाई भत्ते को बहाल किया जाएगा और 18 महीने की डीए पर फैसला नहीं लिया गया। लेकिन 26 जून और 28 जून में जो कैबिनेट बैठक हुई थी उसके अंदर डीए एरियर पर कोई बात नहीं हुई। मिश्रा ने बताया कि मोदी सरकार जल्द इसके ऊपर फैसला ले सकती है और ये करीब बावन लाख केंद्रीय कर्मचारी और 60 लाख पेंशन धारकों के लिए फायदा करने।